जबलपूर के गोहलपूर इलाके में खंडलवाल फर्णीचर के पास लोडिंग आटो पार्किंग मिबाद के वज़ा से शुरू उर्फ शेर खान की हत्या करने वाले सोनू उर्फ, शौजाद और उसके भाई ने मिलकर शेरू और शेर खान के निर्मम हत्या कर दे थी दोनों आरोपियों की पुलीस ने सरगर्मी से तलाश की और दोनों आरोपी पुलीस ने गृफतार कर लिया है खंडलवाल फरनीचर के पास लोडिंग आटो खड़े किये जाते हैं यही पर लोडिंग आटो पार्किंग की वज़ा से दोनों पक्षों में मामुली विवाद हुआ था जिस विवाद की वज़ा से चाकूबाजी की घटना हुई और शेरू उर्फ शेक खान की निर्मम हत्या कर दी गई थी कि ए गोओे की वज़ाँ में औरकिंग चleोर 15 बाति की तोромी में मूत शदाद लादो जाँ तो ऑर पहर 15 лиमा इर था कर वो जार जार कोणा काम काम युझ भी अन है की बप्षी है piston के अएड़ worried about the om इस अज़ अँ़ मार में आके को में खॉखई चो दो कि आ रहा आपके है कि कर लाद है है ता रह अटै जा साहर 그 लाद़ हम है रहा .... नाज्य समय में जाओा प Actually है जुिक खर mism।़ के जुचा है जाज़ कोने छादर औरी जँवा को बाह ग्मेश अँड़ तक प्यूलो नियो एता है एक में एक मैं एक जर नाय बख्यों एक प्यूंद को अचैं कर संदध को एक मैं जल के जिए रहन को जए एक से एक प्यूंद कर दो एक उनियो, जीए यूज है कि कल गोहलपुर थाना के अंतरगत रद्दी चौकी से आधरताल की तरह चलते हुए खंडेलवाल फ़नीचर्स के बहार दो फक्षों में विवाद हुआ था वहां पर जो लोडिंग ओटो है उसकी पाइपिंग को लेकर विवाद हुआ था उसमें एक व्यक्तिन है जो की सोनो और शेजाद है उसने शेरो शेरखान पर चाकू से वार किया और उसके यहां हाट से चोटाए और उसकी मत्वी होगी इसमें शेरो शेरखान और उसके भाई मौनू इन दोनों ने मिलके इससे मारविट की थी और इसके इन दोनों को के विरुद अपराद पंजीवत किया ग इनोने रोज में लड़ाई भी